जाहिन देखिया हमारे तीनो सेनाओं के जो पहले Chief of Defense Staff यानी CDS जो थे विपिन रावत अब हो हमारे बीच नहीं रहे इनका एक सांदार करियर रहा ये उत्तरा खंड से आते थे इनके पिता जी भी सैनिक जो Lieutenant General के पद से रिटार हुए थे ये हमारे सेना के थल सेना पर मुख है उसके बाद पहले CDS रहे इनका मुख के काम तीनो सेनाओं में समन्वे अस्थापित करना था ये अपने कारेकाल में इसको बहुत ही बखुभी अपने काम को पुरा किये थे 1908 में इनका जनम हुआ और आज के दिन इनका हेलिकॉप्टर क्रास में ये सहीध हो गया चार च लेना के P8I को लदाख में तैनाथ करना इनी का डिसिजन था उत्तरी कमांड को थेटर कमांड बनाना यानि तीनो सेना आपस में कोडिनेट करके लड़ाई लड़ेगी इन्हों की सबसे बहतरीन डिसिजन थी इन्होंने नेवी, आर्मी, एयरपॉर्स सब को बहुत बहतरीन के पास यहां पर, यहां नेलोर के पास यहां पर, यहीं पर इनका हेलिकॉप्टर जो है, इनकी पतनी भी साथ में थी, दोनों लोग को अफसोस के मतलब बचाया नहीं जा सका, बहुत दर्दनाक यह हाथसा था, पूरी बीमान में आग लग गई थी, मतलब शरीर को कई ऐसे जवान थे, उनमें जिनके DNA टेस्ट करके पता करना पड़ा है, यह उटी के पास यह बीमान धुरगटना हुआ है, यह जो हेलिकॉप्टर है, एक्चुली यह भी वी आईपी के लिए लाए गया था, आगस्टा वैस्टलेंड जो हेलिकॉप्टर था, जब वो करॉप्शन क का सिखार हुआ, तो मी 17 B5 को एडवांस है, यह मी 17 का एडवांस वर्जन है, MI 17 B5, यह जो B5 है, यह एडवांस वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन है, इसे हम लोग 2012 के कॉंट्रेक्ट मिला थे, 2018 में यह पूरी तरह से कंप्लीट हो गया था, 2019 में इसकी सर्विसिंग भी भार में विंग कमांडर सहीद हो गया थे, अभी कुछ दिन पहले यह अरुनाचल परदेश में दुरगटना ग्रस्ट हुआ है, 2019 में हमारे ही अपने साइनी को द्वारा इसके उपर स्पाइडर मिसाइल चला दिया गया था, तो इसमें भी यह भी उस्तरमें क्रेस हो गया था, ह जो किसी भी तरह के आगे की जानकारी देता है, एक्चुली यह ट्रांसपोर्ट के साथ साथ यह एक अटैक हेलिकॉप्टर के तौर पे भी काम करता है, इसके अंदर का अगर देखेंगे तो इससे सैनी को ले आने, ले जाने के लिए दिया गया है, इसमें 36 सैनी हथियार के पूठा के एक जगह से दूसरे जगह में ले जाने में सक्षम है, इसको मैंली मतलब ट्रांसपोर्ट के तर पे इस्तमाल किया गया था, यह बहुत विश्वस्नी है, दुनिया में रहा है, आला कि कई टेकनोलजी का 100% हम भरोता नहीं कर सकते हैं, यह 200 किलो मेटर प्रती घं करता है, नाइट वीजन है, इसमें अनबोर्ड है, इसमें हर चीज की नई एडवांस टेकनोलोजी लगाई गई है, फिर भी यह आए दिन दुरघटना ग्रस्त होता है, हलिकॉप्टर में कई ऐसे, मतलब देसों में भी ऐसी घटना है, इसकी रेकॉर्ट की गई है, इसमें आउन बोर्ड नविगेशन सिस्टम एडवांस रड़ार सिस्टम को लगाए गया है, आउन बोर्ड वेदर रड़ार को लगाए गया है, कि मौसम कैसा है उसके इधा पे भी जानकरी दी जाए हलाँ कि प्रत्थम तो यही कहा जा जारा है, इसके पीछे मौसम खराब को जिम इडवांस एविएशन सिस्टम को दिया गया है, इसके कॉकपिट को नया डिजाइन किया गया था, कस्टमाइज करके अलग-अलग हिसाबों से, इसमें इसे हम लोग यूटिलिटी के साथ-साथ अटैक के रूप में भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसमें अलग-अलग जगों प साथ-साथ हमला भी बहुत kg से कर सकता है, इसमें कई सारे missiles सारे missiles को लगाय जा सकता है, अलग-अलग तरह के, इसमें machine gun है, sub machine gun है, automatic gun है, radar, rockets है, missile fire करने की छमता है, उसमें machine gun के भी लगाय गया है, ताकि ये ground attack को भी बहुत अच्छे से perform कर सके हो। यह 60 देसों द्वरा भी स्वस्निय है हेलिकॉप्टर रहा है हलागि रूस की सेना में भी इसे बहुत बड़े पैमाने पर इस्तमाल किया जाना हर देसों में इसका कमों बेस एक्सिडेंट का रेकॉड रहा है हम टेकनोलजी पर 100% भरोसा नहीं कर सकते है एक्चुली जब भी आप कोई विदेश से हतियार को लाते है उसमें पर्मानेंट आप मेंटिनेंस उतना अच्छा नहीं कर पाते हैं जितना आपके पास खुद का रहता है क्योंकि अगर कोई ऐसे कल पूर्जे खराब हो गया जो विदेश से लाने है तो आप उसको थोड़ा सा टॉलरेट करके भी चलते हैं कि चलो भाई अभी पूरी तरह से खराब नहीं हुआ है लेकिन वही अगर हम अपना हेलिकॉप्टर देखेंगे ध्रू जो इसे हम बना रहे है तो अभी हमको स्वदेशी बनाना पड़ेगा लेकिन क्या करें भारतिय सेना में स्वदेशी करन मेकिन इंडिया क सबसे जादे अगर किसी ने बढ़ावा दिया था सेना में तो वीपिन रावत जी नहीं दिया था अब कई सारे ऐसे हतियार ऐसे इसे इस्ट्रूमेंट थे जिस पर आयात पर बैन लगा दिया था पहली बार भारत जो है इसराइल के बराबर हतियार एक्सपोर्ट करने में जा रहा है तो यह भारत के लिए एक अच्छी खबर की है रखर वीपिन रावत जी जो थे जब तक उन्हों ने भारत रहें भारत माता की सेवा ही किये रहें अब उनको होनी को कोई क्या टाल सकता है आगे सरकार का डिसीजन लेना है कि अब किसी अगला चीफ आप डिफेंस CBT1 का रेजल्ट दे देगी और 14 से 18 फरवरी को CBT2 का एक्जाम ले लेगी साथ ही रेलवे ग्रूप D को भी 23 फरवरी से स्टार्ट कर देगी अब बेरोजगारी इतनी हाई लेबल पे हैं महंगाई कोरोना में लोगों का रोजगार चमिलिया और हमारे जादेत और स्टूड सबसे कम फी में दिया जाए तो आप लोग को इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप लोग के लिए पूरा कंपलीट बैज जिसमें आपका मैस भी रहेगा रिजनिंग भी रहेगे उसमें कंपलीट जीके रहेगा साइन्स का पूरा पोर्शन रहेगा करेंट का पूरा पो कि इससे minimum possible ही नहीं हो सकता है 200 रुपय में आपको total चीज आप खुद सोच सकते हैं कि इससे minimum possible ही नहीं हो सकता है इसमें हमारा tax भी सामील रहता है GST income tax वगरा 50% तो server cost इससे minimum में पावू possible ही नहीं हो सकता है इसमें जादे admission हम लोग नहीं ले पाएंगे तो शुरुआत में ज समझ रहे ना इसमें दस्वी class के teacher जो भी बच्चों को जो पढ़ते ही इतना minimum रहता है तो फिर भी आप लोग आगे जाके देश सेवा करेंगे हमको भी इस चीज को feel करते हैं कि सबके से सबकी रोजगार को छीना था Corona में यह एक मौका मिला है आप अपने माबाप का नाम र स्ट्रोल होंगे और उपर वला हमारे बीपिन रावाजी की आत्मा को सांती दे मिलेंगे नेक्स क्लास में जाहें